Hello Namskar dosto, मैं समीर आप सभी का अपने ही YouTube channel digital power में हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, 2022 में जितने भी रैयत किसान हैं, जितने भी सबका यहाँ पे जमीन का जो है वो डिजिटल दस्तावेज प्रस्तुत किया जाएगा। डिजिटल दस्तावेज उनको मिलेगा। डिजिटल दस्तावेज में उनको jamabandi भी मिलेगा और भी जमीन के जो दस्तावेज होंगे या जमीन के जो विवरण होंगे उनको ऑनलाइन उपलब्ध कराया जाएगा। इसके लिए उनको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। ठीक है फ्रेंड्स, कब से मिलेगा दस्तावेज? और यहाँ पे बताया गया कि जितने भी 534 लगभग सभी 534 अंचल कार्यालयों में ये सुविधा उपलब्ध होने जा रही है। जी फ्रेंड्स, जमीन का टोटल जो दस्तावेज होगा वो आपको डिजिटल रूप में मिलेगा। आज का अपडेट यहाँ पे निकल के आ गया है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसको थोड़ा हम जूम कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग यहाँ पे 377 करोड़, ठीक है फ्रेंड्स, यानी 3.77 करोड़ जमाबंदियों को विशेष अभियान चलाकर डिजिटलाइज कराया गया है। एक विशेष अभियान के जरिए जितने भी लगभग 377 करोड़ यानी 3.77 करोड़ जो jamabandi है उनका जो है यहाँ पर डिजिटलाइजेशन किया गया है। और जितने भी जमीन होंगे उनको डिजिटल दस्तावेज 1 मार्च से मिलना शुरू हो जाएगा। जी फ्रेंड्स, 1 मार्च 2022 से उनका जो जमीन का दस्तावेज है वो मिलना शुरू हो जाएगा। और ये जो है टोटल जितने भी बिहार के अंतर्गत 534 ब्लॉकें हैं, सभी ब्लॉकों से डिजिटल jamabandi दस्तावेज मिलने लगेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसके लिए दस्तावेज लेने के लिए जो भी यहाँ पे किसान होंगे, रैयत होंगे, उनको यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करना होगा। और कहाँ पे आवेदन करना होगा, किन से मिलेगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया है कि बिहार के रैयतों को डिजिटलाइज अधिकार देने के लिए यहाँ पे अभिलेख का जो तारीख है वो तय किया गया है। अगले माह की पहले तारीख, यानी अभी फरवरी चल रहा है, मार्च से जितने भी 1 मार्च से जितने भी 534 ब्लॉक होंगे, सभी ब्लॉकों के अंचल जो कार्यालय होंगे उनमें jamabandi दस्तावेज का डिजिटली साइन प्रतिलिपि आपको मिल जाएगा। यानी जो डिजिटली जैसे हम जाति, आय या निवास या कैरेक्टर जो सर्टिफिकेट हम डिजिटली साइन होके आता है, बस उसी तरह उसी मॉडल पे यहाँ पे इसको भी प्रस्तुत किया जाएगा।
वो अपना प्राप्त कर सकते हैं जो लेना चाहता है। गत फरवरी को कार्यालय में एक समीक्षा की गई, समीक्षा बैठक की गई, जिसमें राजस्व मंत्री भी शामिल थे राम सूरत कुमार। उन्होंने यह बात बताई है कि जो भी यहाँ पे डिजिटल काम होगा, डिजिटल दस्तावेज खतियान होंगे, उनको मिलना एक मार्च से मिलना शुरू हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बताया गया है कि जितने भी यहाँ पे एंट्री में गलती होने पर हो सकता है, यानी जब एंट्री में गलती होगा, गलती हो जाता है तो उसका अधिकार भी यहाँ पे दिया गया है कि कौन उसको सुधार सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसके सुधार के लिए यहाँ पे जो जो भी व्यक्ति यहाँ पे सुधार करेंगे, जो भी गलती हुई होगी उस गलती का सुधार करने के लिए उनको डिजिटली साइन करना होगा और डिजिटली साइन करने के बाद यानी डिजिटली सिग्नेचर करने के बाद उनके नाम से प्रस्तुत हो जाएगा कि जो यहाँ पे सीओ थे या सर्किल ऑफिसर थे या जो अंचल निरीक्षक थे उनके द्वारा किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं बताया गया है कि डिजिटल jamabandi को सुरक्षित रखने की जिम्मेवारी जो होगा वो अंचल के राजस्व अधिकारी या अंचल निरीक्षक की होगी। जो भी दस्तावेज दिया जाएगा उस पर कर्मचारी, राजस्व अधिकारी और अंचल अधिकारी का दस्तखत यानी सिग्नेचर होगा। jamabandi की हार्ड कॉपी आधुनिक अभिलेखागारों में रखी जाएगी, यानी जो अभी मॉडर्न जो यहाँ पे अभी देख रहे होंगे, मॉडर्न जितने भी यहाँ पे अभी चल रहे थे मॉडर्न एक रूम बनाने के लिए, तो उसी में उसको रखा जाएगा। इससे यह स्पष्ट हो सकेगा जब सिग्नेचर करने के बाद कि jamabandi पंजी में अगर कोई सुधार किया गया हो, ठीक है फ्रेंड्स, तो किस तारीख को किया गया है और किनके द्वारा यानी किनके हस्ताक्षर के आधार पे इसको चेंज किया गया है, ये जानकारी आपको डिजिटल रिकॉर्ड रूम में आपको मिलेगा जब ये दस्तावेज जब से प्रस्तुत करने लगे जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे एक छोटी सी अपडेट थी, मैंने आपको बताने का प्रयास किया है। अगर यहाँ पे अगर आप आवेदन करते हैं तो आप अपना सुधार करा सकते हैं या जो भी होगा अपना दस्तावेज प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप पढ़ना चाहते हैं इस पेपर को तो इसका लिंक जो होगा या इसको हम शेयर कर देंगे अपने टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप में आप ज्वाइन हो जाइएगा, वहाँ पे भी हम अपना वीडियो शेयर करते रहते हैं, वहाँ पे भी नोटिफिकेशन आप शेयर करते रहते हैं। हालांकि यहाँ पे एक और बात हम बता दें कि जितने भी यहाँ पे अभी तक ऑनलाइन म्यूटेशन यानी दाखिल खारिज हुआ है अभी तक, जी फ्रेंड्स, दाखिल खारिज ऑनलाइन जो होगा 2018 से हो रहा है, उन सभी का यहाँ पे रिकॉर्ड मिल जाएगा, आप देख सकते हैं खुद से और खुद से भी आप चेक कर सकते हैं। तो अपडेट कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। किसी प्रकार के अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। मिलते हैं नए अपडेट, नए वीडियो, नए रिक्रूटमेंट के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।